अखिल जी अब आप क्या देख पा रहे हैं आत्म निर्भर भारत अभियान को सफल बनाने के लिए जिस तरीके से लॉक डाउन को लिफ्ट किया जा रहा है वो क्या काफी है या और बड़े पैमाने पर हिम्मत जुटा कर कुरोना के साथ जीते हुए पूर्ण रूप से चीज अब की अनुमती लेके एक मेने वेदन करना चाहूंगा कि हम जैसे सामाने जनों को जब यह डिबेट को देखते हैं या करते हैं बड़ा अफसोस होता है कि हमारा देश इस समय कोरोना से लड़ रहा है या आपस में लड़ रहा है पहली बात दूसी बात जो अर्थविवस् में जहां बहुत जादे गरीबी है बहुत जादे हमारे जो श्रमिक हैं मेहंती श्रमिक हैं और उनकी जो परिस्थितियां हैं जो शाहनवास जी ने कहा वास्तविक्ता में इसका मैंने सरकार को विपश्च को यह पता है कि हमारे देश की परिस्थितियां क्या है पूरे वि रहेंगी उनको परिशानी होगी जो अपने पैरों पर खड़ी रहेंगी वह संघर्ष करती रहेंगी तो एक तो यह देर हुई कि हमने अर्थ विवस्था को थोड़ा पिछड़ने दिया दूसरे विश्व के एक प्रतिकूल माध्यम से उसको पिछड़ने दिया अब जैसे आ देखें ये जो पता चलेगा ये एक महिने के बाद 20 दिन के बाद पता चलेगा कि वास्तविक्ता में अगर सरकार अपने हाथ खीच ले और सारा का सारा भाग वो उपभोकता पे डाल दे इसलिए कि एरलाइन इंडस्टी को सर्वाइव कराना है तो उपभोकता पे अगर ब इंडस्टी अपनी जो अक्यपैंसी है अपना जो पूरा नहीं कर पाएगी तो वो भी एक अन्वाइबिलिटी आ जाएगी देखें आज जो परिस्थिती में हम फस गए हैं बड़ा छिदरान वेशन नहीं कर रहा है मैं एक अपना जो विशलेशन है वो किवल बता रहा हू यह परिस्थिती में सारे मजदूर जब अपने गाउं चले जाएंगे जिस गती से वो जा रहे हैं जब हम इस उद्योग को खोलेंगे तो उस उद्योग को चलाएगा कौन पहली बात दूसी बात यह है कि जो डिमांड है मार्केट के अंदर जब मध्यमवर्ग जो है वो 10% हो रहा है MSME आपने खोल दिया उसका केप्सी उट्लाइडेशन अगर 20% हो रहा है वो ब्रेक्विन पॉइंट के उपर अगर नहीं जा पाएगा तो प्रॉफिट कैसे अंद करेगा देखे वास्तविक्ता में जो हमने यह एक आद निर्भर भारत के बारे में ज द्धान्त है जितना जादे प्रोडक्शन आप करेंगे उतना प्रोडक्शन कॉस्ट पर यूनिट आपकी कम होगी और विश्ट प्रतिसपरधा कर पाएंगे देखे आज की तारिक में जो हमारे सबसे बड़े लक्ष हैं वो है एक डिवांड और MSME को सुरक्षित रखना ज पढ़ा पाएंगी की नहीं पढ़ा पाएंगी एक बहुत बड़ा संशय का पात्र है दूसरा अगर आप लोगों के हाथ में पैसा नहीं देंगे अगर जो लोग दो तीन महिने से जिने तंखाएं नहीं मिली है जिनकी रोजगार छूड़ गए हैं अगर वो चीज पर है चाइना जैसे कंट्री में जहां बड़ी-बड़ी यूनिट लोगों ने लगाई हुई है जवर्ड एकॉनिमी में कोई परिशानी आती है क्योंकि उनकी फिक्स पॉस्ट बहुत जादे है उनको संगर्श करने में बहुत जादे परिशानी होती है हमारे जैसे देश में जहां MSME में जादे production होता है जहां पर employment बहुत जादे generate होता है हम छोटे मोटे जटकों को झेल सकते हैं लेकिन पिछले दो महीने में जिस प्रकार से production उनका बाधित हुआ है उनका working capital का जो पूरा cycle है वो ठप हो गया है और उनके पास इस समय पैसे की कमी है उसके बाद MSME को और market की demand को बचाए रखने के लिए करम उठाने के अबशकता है और मेरा निवेदन यह है कि सरकार विव्यक्ष इस समय कोई भी टीवी डिवेट में एक दूसरे पर आक्षेप लगाने और इस प्रकार की बातें करने के बजाए जो इस समय राष्ट के 99% लोगों की एक अप लुक्ष समस्याओं को अगर मान लीजी आपने 20 लाग करोड का जो पैकेज दिया है इसमें 50,000 करोड रुपए आप इन गरी मजदूरों के लिए दे दिये होते अगर एक लाग करोड रुपए इन गरी मजदूरों के लिए आपने दे दिया होता कि जिस निवास में रह रह रहे थे देखें उनकी परिशानी रोटी नहीं थी आपने रोटी दे के सोचा कि वो अपने घर में रह जाएंगे उनको देर दोहजार रुपए का महीने का किराया अपने मकान मालिक को देना है और मकान मालिक उनको घर से उठा के बाहर फेंक देता है अगर आपने उसके हा जो electricity bills थे अगर जो interest on term loan और interest on working capital जो उनको अगले 4-5 महिने तक देना होता था इसको funded interest term loan में convert करके 6 मने एक साल के बाद लेते उनके पर से बोजहा कम हो जाता वो भी अपने मजदूरों को तंखा दे पाते मजदूरों का पलायन रुख जाता क्योंकि जो सबसे बड़ी समस्या जिसका मैं पूर्वान वान लगा रहा हूँ जब यह lockdown आप खोलेंगे देखिए वास्तविक्ता में हमने अपने अभिमन्यू के stage में अपनों को फसा लिया है